दीदी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। वहाँ से जा सकते हो, आपको वहाँ पड़े रहने के लिए जगह नहीं मिली, ठीक है। वहाँ जाएं, अपना झोला उठाएं और परमानेंट वहाँ बस जाएं। आप वहीं परमानेंट बसोगे जहाँ पे आप रहते हो शुरू से। Hello friends, welcome to my channel Dimplevlogz। तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। मैं भी एकदम बढ़िया मस्त। तो आप सबसे पहले आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। लफ्ज़ों में बयान करना भी बहुत मुश्किल है, उसके लिए वर्ड्स भी कम पड़ जाते हैं, लफ्ज़ भी कम पड़ जाते हैं। तो आप समझ जाइए कि मैं आपको कितना धन्यवाद दे रही हूँ, कितना शुक्रिया अदा कर रही हूँ आप लोगों का कि आपने मेरे साथ मेरी फैमिली को इतनी ब्लेसिंग दी, जो कि आज की तारीख में मेरी फैमिली को आप सबकी ब्लेसिंग की बहुत ज़रूरत है। तो कल वाले वीडियो को बहुत सारा प्यार देने के लिए भी एक बार शुक्रिया। तो चलिए आप एक दूसरे को भी thank you बोल दें, क्योंकि आप लोगों के बिना ये सब पॉसिबल नहीं था। मैं तो शुरू से कहती आई हूँ कि आप हो तो मैं हूँ, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो जी कुछ लोग पूछेंगे कि आपने इतना सारा हम लोगों को thank you बोल दिया, लेकिन किस लिए? क्योंकि मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि जो लोग कम्युनिटी मेरी चेक नहीं करते तो उनको नहीं पता होगा, तो वो कम्युनिटी जाके चेक कर सकते हैं कि आप लोगों के बिना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था कि मिलियंस में व्यूज़ आना मेरे, और इतने सारे ढेरों ढेरों आप लोगों ने लाइक दिए, तो उसके लिए मैंने अपनी वाईटी फैमिली को बहुत सारा thank you बोला है। तो चलिए आप बात कर लेते हैं कि मेरे को ना एक दो कमेंट्स, एक दो कमेंट नहीं काफ़ी कमेंट्स मुझे ये भी आए कि डिम्पल दीदी आपको कैसे पता था कि झूठी जो है जाने वाली है। जैसा कि मैंने अपनी कल वीडियो में भी बोला, उससे पहले ही बोला कि दीदूज रिटर्न यानी कि डम्बो रिटर्न। तो ये जो डम्बो है ये कब आएगी? ये आएगी अपने मोटू बिटिया का बर्थडे सेलिब्रेट करने के बाद, जो कि मोटू बिटिया ने अपनी इस प्यारी सी डम्बो को ना बहुत सारी स्पेस दे चुकी, दे रखी है कि जा जी ले अपनी ज़िंदगी जैसा जीना चाहती है। तो ऐसे ही इसने अपना झूठी ने भी तो बहुत सारी स्पेस दे रखी है मोटू बिटिया को कि जा भाई जी ले, तू भी अपनी ज़िंदगी कर ले, पढ़ाई जितनी करनी है कोई बात नहीं है, हमारे पास तो भी बहुत सारा टाइम है, हम जब चाहेंगे। जब आप लोगों को पता ना फिर से pregnancy pregnancy वाली बातें शुरू हो चुकी हैं, जो कि डॉक्टर्स वाली ये भूल चुकी हैं। लेकिन अभी हम लोग अपने मुद्दे से ना हटते हुए तो बात कर रहे हैं यहाँ पर, जी हाँ झूठी की ही बात कर रहे हैं, जो कि स्पेस इन्होंने इतनी दे रखी है मोटू ने झूठी को, लेकिन मोटू एक स्पेस एक कमरा तुम नहीं दिलवा पाए इसको एक ससुराल में, जी हाँ। लेकिन अब की इसका कहना है कि ये एचपी जाएगी तो ये सीएचडी वाले घर में जाएगी, क्योंकि इसके पास बहुत सारे काम है, लेकिन pregnancy वाला वर्ड जो है वो बोलना नहीं भूली है ये, ठीक है जी। मोटू का कहना है कि देखिए मेरे घर में तो बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, जैसा कि आप लोगों को पता भी है कि जो झूठी है उसने सबके सामने चिल्ला चिल्ला कर रो रो के भी कहा था कि मेरे लिए एक भी कमरा नहीं है अपने इन लॉज के यहाँ पर, ठीक है। लेकिन मोटू का भी तो ये कहना है ना कि डीजे मी के यहाँ पर मेरे लिए बहुत सारी स्पेस है, यानी कि मोटू रुक सकता है वहाँ पर।
तो आप लोग देख सकते हो कि ये जूठी के यहाँ पर चांदपुर में आकर इनकी मदर इन लॉ चाहे सीएचडी में यहाँ पर, तो वो आके एक एक महीना रह के जाती हैं जूठी के पास, ठीक है। लेकिन जूठी के लिए थोड़ी सी भी जगह नहीं है इसके इन लॉज के यहाँ पर। ये चीज़ें खुद ही बताती हैं अपनी वीडियोस में। और मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ कि मोटू तुमने इतनी स्पेस दे रखी है, मोटू बिटिया तुम भी कम चालाक नहीं हो, इतनी ज़्यादा तुमने स्पेस दे रखी है इन कुड़ी को कि अपनी ज़िंदगी जी ले। लेकिन जब उसका दो दो बार मिसकैरेज हुआ तो वो रोती रही है, लेकिन कैमरा के सामने आके भी अपने मिसकैरेज की, अपनी pregnancy की जो भी स्टोरी है वो उसने अकेले ही बताई। तो कहीं तुम्हारा फ़र्ज़ नहीं बनता था तुम साथ में बैठते, ठीक है। लेकिन नहीं, मोटू तो बिजी बहुत है, वो भी उसको भी स्पेस दे रखी है इन कुड़ी ने कि जा जी ले ज़िंदगी जितनी करनी है पढ़ाई कर ले। वो तो पढ़ाई में रुझ गया है बस, उसको तो पढ़ाई के अलावा और कुछ इधर उधर नज़र नहीं आता। लेकिन रोती हुई बीबी को अकेला छोड़ के वो स्टडी करने चला जाता है, लेकिन बिल्कुल भी टाइम नहीं देता है। लेकिन मदर इन लॉ जो है वो आके जब रुकती हैं, अपना टाइम स्पेंड करती हैं इस झूठी के साथ, ठीक है, पूरा एक एक महीना आकर। लेकिन जो झूठी है वो एक घंटा भी ससुराल नहीं रुक पाती है। यहाँ आज का जो टॉपिक है ना, ये स्पेस स्पेस वाला ही चल रहा है, ठीक है जी। कल झूठी ने बहुत सारा ज्ञान दिया था जी अपनी वीडियो में, तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि पुत्तन का चाहे वो पहले वाला कांड था जहाँ फिर कीचड़ वाला कांड था, लेकिन उसको बत्ती ने, डीजे मी ने और ये झूठी ने बिल्कुल भी स्पेस नहीं दिया था। स्पेस का मतलब ये होता है कि तू मेरी लाइफ में इंटरफेयर ना कर, मैं तेरी लाइफ में इंटरफेयर ना करूँ, ठीक है। लेकिन ये तो भाई तुम अंग्रेजी में बोलो चाहे तुम उसको हिंदी में बोलो, तो इसका मतलब यही होता है कि ना तुम मेरी लाइफ में इंटरफेयर करो ना मैं तुम्हारी लाइफ में इंटरफेयर करूं। स्पेस का एक्चुअली मतलब यही होता है, ओके जी। लेकिन तुम्हारे को झूठी मैं ये भी कहना चाहती हूँ यहाँ पर कि आप इंस्पायर हो गई थी पुत्तन के टाइटल से, जो कि चार दिन पहले उसका जो टाइटल था कि वो इंस्पायर हो गई है दीदू से, लेकिन यहाँ पर तो दीदू इंस्पायर हो रही हैं झूठी से, ओ सॉरी, यहाँ पर तो झूठी इंस्पायर हो रही है पुत्तन से, लेकिन इनका जो बत्ती है वो भी इंस्पायर हो रहा है दीदू से, क्योंकि उसके भी दिमाग की जग चुकी है बत्ती। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर देखिए पुत्तन से भी कहना चाहती हूँ और बत्ती से भी और झूठी से भी, ये तीनों ही हैं अभी हमारे साथ। तो चलिए पहले पुतन से ही बोल देते हैं कि कल वो दीदू के वीडियो से थोड़ा सा भी इंस्पायर हुई।
तो
दीदू के तो भर भर के कमेंट आए कि पुतन और जो नन्नू है उसको तुम्हारा वीडियो देखना चाहिए जानी कि झूठी का। तो पुतन तुम बताओ, तुम थोड़ा सा भी इंस्पायर हुई, क्योंकि तुम्ही को लेके टोंट कर कर के जो उन्होंने वीडियो बनाया है ना, तो उस चीज़ को तुम्हारे को दिमाग में रखना चाहिए, थोड़ा समझ ले लेनी चाहिए कि दीदू क्या कह रही है। दीदू का कहना है कि मैं अपनी सास को, अपने हस्बैंड को बहुत बहुत मानती हूँ, तो ये समझ जो है तुम्हें दे रही थी दीदू अपने वीडियो के थ्रू, ठीक है जी। तो ये तो हो गई पुत्तन की बात। और यहाँ पर मैं बता रही हूँ अभी थोड़ा सा बत्ती को भी, तो बत्ती जो है अभी वो भी इतना इंस्पायर हो गया है, तो वो अपनी दीदू ने अभी कोई चार पाँच दिन पहले जो अपना टाइटल रखा था वो अभी बत्ती ने भी यूज़ कर लिया।
तो मैं पूछना चाहती हूँ कि बत्ती से कि देखो, पहले तो तुम्हारी शादी की बहुत अफवाहें उड़ रही थी, जैसा कि तुमने बोला कि आ रहे हैं रिश्ते, जब रिश्ते आ रहे थे पर कौन सा रिश्ता आया वो नहीं दिखाया, लेकिन अभी जो नन्ना मेहमान आया है तो ये कौन सा नन्ना मेहमान है भाई? मेरी बात सुनो, ये तुम्हारी बहनें जो टाइटल रखती हैं उनका तो समझ में आता है कि कुछ खुशखबरी है, ठीक है, जो तुम्हारा नन्ना मेहमान है उसकी नहीं, उसके तो घर चूहा निकला, तुम्हारे घर ये निकल आया बछड़ा। भैया हद ही हो गई तुम लोगों की, तो नन्हे मेहमान इतने इकट्ठे कर रखे हैं तुम लोगों ने अपने यहाँ पर, लेकिन ये क्यों नहीं लिखा तुमने नन्ना मेहमान आया चाचा के घर? तो हम सोच लेते कि शायद तीसरा बेटा पैदा हो गया उनके यहाँ पे। लेकिन हाँ, एक किसान के लिए तो उसका बेटा ही है ना, एक बैल, ठीक है, वो बड़ा होकर बैल बनेगा और खेती करेगा, है ना जी। पर तुम्हारे तो व्यूज़ के चक्कर
ही।
पैसा ही पैसा होगा।
ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि लोगों को भी अब पता लगने लग गया है सबकी सब चालाकियाँ, ठीक है जी। जहाँ अभी बड़े से बड़े यूट्यूबर्स के व्यूज़ जो हैं वो गिर चुके हैं, तो भैया अब क्या बताएं, ठीक है, सब टाइटल का गेम है कि अंदर तो जाके देखें वीडियोस में क्या है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर इंस्पायर हुए हैं बिल्कुल बत्ती दीदू से अपनी, जी हाँ, यानी कि झूठी से वो इंस्पायर हुए हैं इसको लेके, क्लिक बेट टाइटल को लेके, जी बिल्कुल, क्योंकि आप लोगों ने भी देखा होगा कि उनके टाइटल थे कुछ और, लेकिन जैसे अंदर गए तो वेट मैनेजमेंट दिया जा रहा था, बताइए, ठीक है। अभी ऐसा ना हो कि मोटू की दूसरी बहुत सारे काम है, अभी इनके बहुत सारे जो काम है ना वो शक में डाल देते हैं कि बहुत सारे कामों में क्या अभी जो अभी चल रहा है ना सबके दिमागों में, वो चल रहा है कहीं ना कहीं पुत्तन की pregnancy को भी लेके, लेकिन अभी इनका ट्रीटमेंट काउंसलिंग हुई है कहीं और, ठीक है, ट्रीटमेंट और स्कैन करवाएंगी ये यहाँ पे आके, मतलब ये कंफ्यूज कर रही हैं, कंफ्यूज कर रही हैं ये अपने हमें टाइटल से और वीडियोस में कंफ्यूज करती हैं।
जैसा।
लेकिन कल इन्होंने जो वीडियो बनाया था ना, वो सीधा और सीधा जो एक मैसेज था वो पुत्तन के लिए था कि देखो करो अपने मन की, अपने मर्जी की, सुनो सबकी, लेकिन करो अपने मन की। तो मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि अगर ये आपको मैसेज ऐसे ही देना था कि लेकिन पुत्तन तो तुमसे बात भी करती है, वीडियो कॉल पे भी बात करती है, तो ये मैसेज वहाँ पे क्यों नहीं दिया? लेकिन आपको ये वीडियो में इसलिए दिखाना था कि मैं ही उसके कान भरती हूँ, मैं ही उसको समझाती हूँ, मैं ही सब करती हूँ, ठीक है। तो फाइनली जो भी है करता धरता आप ही हो, ये आपने खुद ही अपने वीडियोस के साथ साथ अपने व्यूअर्स को भी सब ये चीज़ें दिखा दी और बता दी। ओके जी, तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ये भी बताना चाहती हूँ कि अभी जो आ, ये एचपी आ रही हैं, क्या यहाँ पर सब ठीक ठाक रहेगा? तो रहना तो चाहिए, क्योंकि जि-, जितना दूर रहती है ना, मुझे ना कमेंट सेक्शन मेरे ना प्लीज़ ज़रूर से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट रीड कर लिया करो। ओके जी।
क्योंकि आप लोगों को पता है कुछ कुछ बातें जो छूट जाती हैं वीडियोस में, लेकिन आपको वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मिल जाएंगी। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू जो होते हैं उनके साथ साथ आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू मिलाकर ही ये वीडियोस बनती हैं, ठीक है जी। लेकिन झूठी का इतना झूठ बोलना और पुत्तन के घर में देखिए, पुत्तन जो है अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा डिस्टर्ब है, ऐसा मेरे कमेंट सेक्शन में आप देख सकते हो। मैं उन्हीं के कमेंट को लेके यहाँ पर बता रही हूँ आप लोगों को, क्योंकि उसका पहले जो इतना जल्दी मैरिज का हो जाना, पहले उसके साथ क्या हुआ आप लोगों को पता है, ठीक है। उसके बाद इतना जल्दी उसका मैरिज का हो जाना और उसके बाद मैरिज में आप लोगों को पता है कि पहले तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने अपने घरों की सब बच्चे निभाते हैं शादी से पहले, लेकिन उसके बाद जो होते हैं दो फैमिलियां एक हो जाती हैं, लेकिन ये एक फैमिली रहने नहीं देती है ना जो झूठी। तो पुत्तन जो है जल्दी से उसकी शादी हो जाना और उसके बाद जल्दी से ही उसका कंसीव कर लेना, तो कहीं ना कहीं उसको स्पेस नहीं मिला, उतना टाइम नहीं मिला उसको उन चीज़ों को समझने करने का। लेकिन फ़िलहाल वो उन चीज़ों को समझ रही है, उसको समझने को वाकई में ही उसको स्पेस चाहिए, उसको इस दीदू से थोड़ा सा ना दूर रहना चाहिए, तो वाकई में उसका घर जो है ना स्वर्ग बन जाएगा। स्वर्ग तो वो है, लेकिन ये रहने नहीं ना देती, बात ये आ जाती है। अब जो है दीदू की बढ़ चुकी हैं जिम्मेदारियां, जैसा कि pregnancy का भी सब लोगों ने कहना शुरू कर ही दिया है, कहीं ना कहीं थोड़े बहुत हिंट भी मिलने शुरू हो गए हैं। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो देखो जी दीदू की बढ़ी गई है, जान के झूठी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है कि अब फिर से कैसे क्या किया जाए। लेकिन अगर वाकई में ही झूठी जो है यहाँ एचपी आके अपनी pregnancy का रोना रोएगी, फिर से कोई बातें ऐसे करेगी, तो वो चीज़ें आप लोगों के सामने ही होंगी। क्या वाकई में ही जो आप लोग कह रहे हो कि जो सेकंड बेबी है, तो सेकंड बेबी मतलब पुत्तन का, तो वो उन्होंने सोच लिया, मन बना लिया दीदू को देने के लिए, तो फिर तो जी अच्छी बात हो जाएगी, दीदू के घर भी खुशियाँ आ जाएंगी। फाइनली उसका जो माइंड है वो डाइवर्ट हो जाएगा, क्योंकि उसने बहुत सारा रोला डाल रखा है ना पहले से कि मैं जो है आ, बेबी एडॉप्ट कर लूँगी। अब वो बच्चा किसका एडॉप्ट करेंगी वो पता लगेगा। अब नेक्स्ट जो है उसका टाइटल कि आने वाला है नन्ना मेहमान, जहाँ आ चुका नन्ना मेहमान, जब नन्हे मेहमान ने दी दस्तक, तो बिल्कुल भी आप हैरान मत होना, ठीक है, क्योंकि नन्ना मेहमान कोई भी हो सकता है। ओके जी, तो अब देखते हैं कि नन्ना मेहमान जो बत्ती के यहाँ पे आया है उसके लिए ये क्या गिफ्ट लेके आती है। जैसा वैसे तो अभी किसी के लिए कोई गिफ्ट नहीं ला रही हैं, ये कपड़े वपड़े कुछ नहीं लेके आ रही हैं, ऐसा इनका खुद ही कहना है कल के वीडियो में, क्योंकि कपड़े कुपड़े दे के कोई मतलब वो प्यार थोड़ी ना होता, प्यार तो ये दिखाती हैं ना, ये जताती हैं अपनी वीडियोज़ में, क्योंकि फिर इसको thank you भी तो बोलना पड़ता है ना उन सबको, इसको नहीं बोलना पड़ता। सॉरी सॉरी, जहाँ मैं थोड़ा ना मतलब ज़्यादा बोल गई।
इसको नहीं thank you बोलना पड़ता, उन लोगों को इसको thank you बोलना पड़ता है। अब भाई बात समझ में, ठीक है जी। तो चलिए आज का वीडियो मेरा थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर देना और कमेंट करके ना अपने सजेशन देना मुझे बिल्कुल भी मत भूला करें और कम्युनिटी ज़रूर से चेक कर लिया करें। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से वीडियो के साथ।
ठीक है जी, अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, क्योंकि आप हो तो मैं हूँ।